नमस्कार दोस्तों, मैं Manoj शुक्ला स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से चैनल इसका नाम है डिस्कशन WITH Manoj, और यहां पर हम डिस्कस करते हैं नई नई वैकेंसीज के बारे में। तो दोस्तों आज हम जिस वैकेंसी के बारे में यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं, आ, आप देख सकते हो यहाँ पर, है ना, पूरा देखिए पूरा फॉर्म तो मैं वैसे ही पढ़ने वाला हूँ आपके लिए, क्यों आप चिंता कर रहे हो। तो आपको दिख रहा होगा यहाँ पे होम गार्ड, है ना, ये पेन काम कर रहा है क्या, कर रहा है कर रहा है कर रहा है कर रहा है, सब कर रहा है, बढ़िया <laughs> चेक करना पड़ता है। होम गार्ड, होम गार्ड की वैकेंसी के लिए, होम गार्ड की वैकेंसी, और ये कहाँ पर है, दिल्ली है, आप सब समझ रहे होंगे, है ना। होम गार्ड की वैकेंसी के लिए जो है notification आया हुआ है दिल्ली में, वो भी खास तौर पे, है ना। तो आप देख सकते हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो 24 जनवरी से ओपन ऑलरेडी हो चुका है। आज जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तब 27 तारीख है दोस्तों, और 13 फरवरी इसकी लास्ट डेट है, ठीक है। क्या है कैसे है सब मैं बताऊंगा आपको। देखो इनमें एक बात आपको ध्यान रखनी है, आपका सारा एप्लीकेशन जो फॉर्म है ना वो सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन ही आपको भरना है, और लिंक ये रही आपके सामने, है ना, लिंक ये रही, ठीक है, ये लिंक है, इस पर आप जैसे ही जाएंगे, देखो जैसे मैंने क्लिक कर दिया है ना, ये मेरा नहीं हो रहा है शायद क्लिक, चलो ठीक है, मैं उस फॉर्म में हूँ ना इसलिए कोई बात नहीं। आप इस पर जाना है ना, डीजी ये सब देख लो अच्छे से, और इस पर जा करके आप उसे भर सकते हो, ठीक है। अभी हम आगे चलते धीरे धीरे। देखो ये एक वॉलंटरी बॉडी है, वो सब हमें पता है, ये सारा कुछ यहाँ पे उनके बारे में दिया हुआ है, आप इसको अच्छे से पढ़ सकते हो, देख करके क्या कैसा है जो भी है आपके इच्छा के अनुसार। मेन चीज़ जानते हैं कि सबसे बड़ी बात जो है कि दस हज़ार है ना, यहाँ देखो जरा, दस हज़ार दो सौ पचासी होम गार्ड्स की यहाँ पर वैकेंसी है। टोटल टोटल पोस्ट यहाँ लिखेंगे हम कितनी है, दस हज़ार दो सौ पचासी है ना, कि आठ सौ पचासी, दो सौ पचासी, दो सौ पिचासी, ठीक, इतनी पोस्ट है, ठीक है। अब देखिए सबसे अजीब बात इसकी ये लगती है कि इनने बोला है कि वॉलंटियर्स की तरह, यानी इतने गार्ड हम भर्ती तो करेंगे, लेकिन ये तीन साल के लिए भर्ती हो रहे हैं भैया, तीन साल के लिए हो रहे हैं। और ये जो लिखा है ना for the term of three years, यानी थ्री इयर्स के लिए तो आप जा रहे हो, और दो साल तक आपकी ये एक्सटेंड की जा सकती है, यानी टोटल आप पाँच साल तक के लिए होमगार्ड इसमें रह सकते हो। अब ये जो दस हज़ार दो सौ पचासी है, इसमें कई लोग सोचेंगे सर हमारे बाकी कैटेगरी कहाँ गई, तो मैं बता दूं, देखिए पंद्रह percent, seven point five percent, सत्ताईस परसेंट ये लिखा ना, यानी पंद्रह प्रतिशत रिजर्वेशन जो है वो एस सी के लिए है, साढ़े सात रिजर्वेशन, साढ़े सात पद, साढ़े सात प्रतिशत जो पद है वो एस टी के लिए हो गई, यानी पंद्रह परसेंट एस सी, साढ़े सात परसेंट एस टी, और सत्ताईस प्रतिशत हो गया जो ओ बी सी वालों के लिए हो गया। क्लियर है। और आपको पता ही है कि आउट ऑफ ईच कैटेगरी, अब देखो हर कैटेगरी में जितनी भी कैटेगरी है ना, कोई भी कैटेगरी ले लो, जैसे एससी वाली ले लो, एसटी वाली ले लो, ओबीसी ले लो, कोई भी कैटेगरी में एक तिहाई हिस्सा जो टोटल है ना उस कैटेगरी का जितने परसेंट है, जितने मान लो जैसे कि दस सीटें, सौ सीटें जितनी भी होंगी उनकी अपनी अपनी, तो हर कैटेगरी में एक तिहाई यानी 33.3% जो है वैकेंसी वो रिजर्व कर दी गई है। हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन है ये, किसके लिए? सीधे सीधे महिलाओं के लिए, ठीक है। 10% वैकेंसी, पूरी वैकेंसी का 10% वैकेंसी जो है वो Ex-Servicemen के लिए हो चुका है, है ना। और failing which with the ex C A P F personnel and failing with both from the normal candidate. इसका मतलब समझते हैं आप, फेलिंग विद फेलिंग विद कहने का मतलब ये, देखो इनने ये कहा है, मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ इस बात को यहाँ पर, है ना। चलिए यहाँ पर भर, भरते हैं। तो देखिए टोटल पोस्ट आपको समझ में आ गया है। अब इसमें कई सारे परसेंटेज है ना, किधर किधर किस कुछ कर तो बटे हुए हैं। तो जैसे कि देखो टोटल पोस्ट का है ना 15% ऑफ टोटल पोस्ट ये आप निकालोगे तो ये आपको मिलेगा कि ये एससी के लिए है। अब 7.5% ऑफ टोटल पोस्ट ये किसके लिए है? अपने एसटी के लिए है, ठीक, ये आपको ध्यान रखना है। 27% जो टोटल पोस्ट का है वो आपके किसके लिए है भैया? ओबीसी के लिए है, ये भी आपको समझ में आ गया। अब 10% जो है इनने बोला ये हम किसके लिए दे रहे हैं, या तो हम Ex-Servicemen हो गया है ना, या फिर हम एक्स सी ए पी एफ हो गया है ना, एक्स सी ए पी एफ वहां से अगर कोई आया है है ना, तो उनके लिए। लेकिन एक बात ध्यान सुनना, मान लो कि Ex-Servicemen सीट को नहीं भर पाए, किस तरह से खाली पड़ गई, तो ये सीट चली जाएंगी किसके लिए? एक्स सी ए पी एफ वालों के लिए। और अगर एक्स सी ए पी एफ वाले भी नहीं भर पाए यानी खाली रहेगी, तब भैया इसको भरेंगे नॉर्मल Candidates. तब कौन भरेगा इसे? नॉर्मल Candidates, तब ये भराया जाएगा। ये बात क्लियर हो गई। अब मेरी बात ध्यान सुनना, ये आपने जितनी भी कैटेगरी देखी, चाहे 15% हो, अब 15% का एक तिहाई कर दो आप, जितनी भी आ रही है ना इससे सीटें, है ना, एक तिहाई। अब इसका मतलब ये हुआ कि एक तिहाई ऑफ एससी टोटल सीट ये किसके लिए मिलेंगी? ये वुमेन के लिए होंगी, वुमेन एससी हो गया। ऐसे ही एक तिहाई है ना, ऐसे ही एक तिहाई ऑफ कौन सा एसटी ले लो, है ना, वो भी किसके लिए हो जाएगा? वुमेन, वो जो एसटी में आती हैं। क्लियर है? ऐसे सब में 27% में से 33% सीटें उनके लिए बुक हैं जो महिलाएं हैं ओबीसी से। क्लियर है कहानी, है ना। तो डेट याद हो गई आपको, 24 जनवरी 13 फरवरी लास्ट डेट है इसकी। 10,285 टोटल पोस्ट है, लेकिन उससे क्या फर्क पड़ता है, हमें तो अपनी कैटेगरी से मतलब है, मेल फीमेल होने से मतलब है। यहाँ पर तो भैया परसेंटेज वाइज सब कुछ बटा हुआ है, ठीक है। ये कहना चाह रहे थे यहाँ तक अभी। अब देखिए eligibility criteria, सबसे पहले तो आपको ये होना चाहिए कि भैया आप national capital territory Delhi, citizen of India and resident of national capital territory of Delhi, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस बात को अच्छे से सुन लो आप, है ना। आप एक तो सिटीजन होने चाहिए और रेसिडेंट ऑफ नेशनल कैपिटल, है ना, एनसीटी, आप दिल्ली के रहने वाले हो, ये कहना है। Proof of resident of Delhi, भाई क्या हो सकता है, देखो वैलिड पासपोर्ट आपको दिखाना पड़ेगा। Must possess any of the following लिखा हुआ है ना, एनी एनी ऑफ द मतलब कोई भी एक होना चाहिए। ये किस बात के लिए प्रूफ है कि दिल्ली में आप रेसिडेंट हो, वहाँ रहते हो, या तो आपके पास वैलिड पासपोर्ट हो, इलेक्शन कमीशन यानी आईडी, वोटर आईडी कार्ड हो, राशन कार्ड हो अच्छा वाला, ड्राइविंग लाइसेंस हो, है ना, इशूड बाय जो कि transport department of GNCT Delhi के द्वारा आपको दिया गया हो, duly attested passbook of public sector bank कोई होगा तो पासबुक लगा दो, ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। एज क्राइटेरिया की बात करूँ तो 20 से 45 साल, है ना, should not have been born earlier. अब यहाँ पर ये देखो साफ साफ लिखा है, इससे पहले आपकी डेट ऑफ बर्थ नहीं होनी चाहिए और 1 जनवरी 2004 इसके बाद की नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना। ये किसके लिए होगी, जनरल के लिए होगी। अब देखो एक्स सर्विसमैन और एक्स सीएपीएफ वाले जो हैं इनके लिए चौवन साल तक की छूट है, मतलब इनकी एज के हिसाब से इनको बता दिया, इनको यहाँ रेंज दे करके नहीं कंफ्यूज कर रहे। एजुकेशन क्वालिफिकेशन इतना है भैया, ट्वेल्थ पास मांगा गया है, ठीक है, सीनियर सेकेंडरी, और अगर आप एक्स सर्विसमैन या सीएपीएफ है तो आपके लिए टेंथ पास ही चल जाएगा, ठीक है। हाइट मिनिमम जो है एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर मानी मांगी गई है मेल के लिए, और फीमेल के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर मांगी गई है। तो ये भी आप देख ही लोगे, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, नाप जोल करके आना है सारा कुछ आपको, ठीक है। इतना सारा कुछ आप कर लिए। अब देखो उसके बाद क्या होना है, जो सिलेक्शन क्राइटेरिया है, ये देखो क्वालिफाई द रेस, देखो candidate must qualify the race, पहले तो उसे क्वालिफाई करना पड़ेगा। The criteria for which as per the एक जनवरी आर एस फॉलो। देखो अब क्या क्राइटेरिया, देखो रेस कौन सी निकालनी। अब मेल कैंडिडेट बहुत ध्यान सुने, अगर आपकी उम्र तीस साल तक है, है ना, अप टू थर्टी ईयर्स हो आप, तो भैया आपको सोलह सौ मीटर की रेस दौड़नी है और छः मिनट के अंदर, टाइम लिमिट आपको ध्यान रखना, छः मिनट के अंदर आपको उसे पार कर देना। वहीं अगर आपकी एज तीस से चालीस साल के बीच में है तो आपको सोलह साल दौड़ना है, लेकिन आपके लिए एक मिनट बढ़ जाएगा। और अगर आप चालीस से पैंतालीस साल में हैं तो भी उतना ही दौड़ना है, बस आठ मिनट में दौड़ के दिखाना है। और अगर आप एक्स सर्विसमैन और ये सब रहे हैं भैया, है ना, और पैंतालीस साल के आसपास हैं, तो भैया सोलह सौ ही दौड़नी है, लेकिन दस मिनट मिल जाएगा आपको। एक बात मैं उनके लिए कह दूं कि जो लोग ये सोचते हैं कि आ, सर जो सिलेक्शन क्राइटेरिया है, है ना, सिलेक्शन क्राइटेरिया आपने बताया कि सोलह सौ है, बस एज वाइज ये अलग अलग हो रहा है, अलग अलग टाइम पर ये सब चीज़ चल रही है। देखो पहले तो आपको ये लग रहा होगा कि सर जो टेन्योर है, है ना, टेन्योर है वो हमारे पास तीन साल का है और किसी सूरत में ये दो साल और बढ़ सकता है, मतलब हम पाँच साल नौकरी करेंगे उसके बाद क्या। देखिए दोस्तों मैं एक चीज़ आपसे बड़े प्यार से कहूँगा, है ना, और आप ये खुद मेरे से कनेक्ट कर पाओगे ना जब मैं ये बात कहूँगा आपसे। आपको पता है दिन ब दिन पॉपुलेशन बढ़ रही है, इतनी मारामारी है, इतनी मारामारी है कि मैंने लोगों को देखा है कि अच्छे खासे ग्रेजुएट बेचारे कुछ भी होकर के अपने हर इंडस्ट्री में जाकर के रिज्यूम फेंकते हैं कि कुछ तो मिल जाए, कोई एक्सपीरियंस ही लग जाए, तो प्राइवेट में वो एक्सपीरियंस लेने के लिए तैयार है। मैं कहता हूँ चलो आप इसे कंपनी मान लो, कर दो तीन साल जा करके। अग्निवीर का बड़ा वो होने लगा, चार साल नौकरी करके भगा देंगे। मैं कहता हूँ उसको मान लो कि आपने कोई सर्टिफिकेट ही ले लिया, अरे कम से कम कहीं गार्ड की भी अच्छी नौकरी मिलेगी, सिक्योरिटी वाली भी अच्छी मिलेगी, भूखे नहीं मरेंगे, ये ज़रूरी है। जीविका चलती रहनी चाहिए, ये सबसे पहले है, ठीक है। सपने हैं, अच्छी बात है, उन सपने को पूरा करने के लिए एक चीज़ आपको अपनी ज़िंदगी में काटनी पड़ेगी, वो है फ्रस्ट्रेशन।
अब दूसरा फ्रस्ट्रेशन आप बोलेंगे सर नौकरी करते करते तैयारी कैसे करेंगे, हो जाती है। जिसमें जज्बा होता है, जुनून होता है, जिसे कुछ हासिल करना ही है, आप देखोगे वो कर लेता है, ठीक है। ट्वेल्थ फेल मूवी हमने जब देखी तो उसमें क्या दिखाया, आटा चक्की में थे आईपीएस Manoj शर्मा, वहाँ रह रह करके तैयारी करी उन्होंने, करी ना, करी कि नहीं करी, काम कर रहे थे ना साइड में कोई ना कोई, फैमिली को सपोर्ट देना था कि नहीं देना था, देखा। तो ये सब मूवी देख करके आप कर क्या रहे हो, किस बात की मोटिवेशन, किस बात के लिए किसी ने इतना पैसे खर्च किए, मूवी बनाई, आपको दिखाया, इमोशनल होने के लिए क्या बस रो दो जा करके मूवी देख करके हो गया, या कुछ सीखना था वहाँ? सीखना यही था, आपको करना होगा ना, आप कर जाओगे। चाहे आप कोई भी काम, आपको, आपके पास दस काम होंगे ना तो भी फर्क नहीं पड़ता। आपका जो एम है, अगर वो वाकई एम है, क्योंकि वाकई पहले तो होना चाहिए, मन टटोला हुआ होना चाहिए कि ये मुझे वाकई बनना है, तो ज़िंदगी में आपके पास दस काम भी होंगे ना तो भी आप वो हासिल कर ही लोगे। पर वही मैंने कहा ना, कितनी ईमानदारी आपके पास है उस चीज़ को लेकर के, ईमानदारी अगर उस काम से है तो वो मिलती ही मिलती है, ठीक है। यहाँ खुद से ईमानदार रहना भैया, तभी सपने पूरे होते हैं, वरना नहीं होते हैं, ठीक। गद्दारी वाली तो कोई बात ही नहीं। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ आपसे कि आप इसे पार्ट टाइम ही मान करके चले जाना, कर लेना, अप्लाई करना, मिल जाए अच्छी बात है, तीन चार, तीन साल, दो साल, पाँच साल जितना भी हो रहा है, है ना। इसके बाद बहुत सारे ऑप्शंस खुलेंगे आपके पास। आप वहाँ जैसे ही विंडो एक बार ओपन हो, आप जाओ तो आप खुद रास्ता समझ में आएंगे कि भाई इसके बाद और क्या कर सकते हैं, क्या ये कहीं काम आएगा कि नहीं आएगा, सर्टिफिकेट सब पता चल जाएगा, चिंता मत कीजिए। बस मैं यही चाह रहा हूँ कि खाली बैठे हैं तो यही कर लीजिए, ठीक है। चलिए तो बढ़िया है, आप ध्यान रखेंगे जो मैंने आपसे कहा, ठीक है। इतनी सारी बातें हमने कर ली। अब देखिए फीमेल के लिए मैं बता दूं, उनके लिए भैया सोलह सौ की दौड़ है, बस टाइम लिमिट बढ़ जाएगी। अगर आप तीस साल तक की हैं तो आठ मिनट, और फिर ऐसे करते करते तीस से चालीस के लिए नौ मिनट, रेस वही सेम है सारी की सारी, ब-, चालीस से पैंतालीस वालों के लिए दस मिनट, और अगर आप एक्स से ये सर्विसमैन और ये सब है तो बारह मिनट आपको मिल जाएगा इसके लिए। अब बहुत ध्यान सुनिए, ये जो आपने सोलह सौ मीटर दौड़ी ना रेस, ये जब आप इसे पास कर लोगे, देखो जो क्वालिफाई करेंगे उनको रिटन टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि सिलेक्शन क्राइटेरिया कुछ ऐसा है कि सोलह सौ मीटर की दौड़ तो है ही है, है ना, सोलह सौ मीटर की दौड़ हो गई और ये हो गया, और इसको मैं एक मिनट यहाँ से हटा देता हूँ ताकि थोड़ा सा अच्छा लगे, ये हटा देते हैं। सोलह सौ मीटर की दौड़ और प्लस आपका रिटन एग्जाम, ठीक है। अब सोलह सौ मीटर की दौड़ किस में आ रही है, आपने देखा ना, उसका नाम है पी एम ई टी, है ना, अ, यही तो है ना नाम, गुजरात तो नहीं लिख दिया, हाँ सही है, पी यानी कि physical measurement and efficiency test. तो इसमें मेजरमेंट वगैरह भी होगा आपका, हाइट वाइट भी नापेंगे। तो देखो हाइट तो मैंने आपको बता दी है, मिनिमम हाइट कितनी चाहिए, देखो यहाँ लिखा है मेल के लिए वन सिक्सटी फाइव सेंटीमीटर और फीमेल के लिए one fifty two centimetre. Education qualification क्या, ट्वेल्थ पास तो मांगा गया है, ट्वेल्थ फेल नहीं मांगा है ना। अब देखो selection will be made as the merit के ऊपर ही होगा भैया आपका, है ना, और फाइनलाइज किया जाएगा। एडिंग बोनस मार्क्स, कहीं पर बोनस मार्क की जरूरत है शायद आपको बोनस मार्क उस चीज़ का मिलेगा भी। Selected candidate will have to qualify. अब देखो इस जैसे आप ये कर लोगे तो मालूम है ना आपको मेडिकल एग्जामिनेशन आपको निकालनी पड़ेगी, ठीक है, और आपको पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट भी वहाँ पर देना पड़ेगा, which can be obtained from the Delhi police website. तो दिल्ली पुलिस वेबसाइट से आप उसे ले सकते हो। भैया Application Fee आप मुझसे पूछेंगे सौ रुपये है, है ना, hundred rupees each plus convenience fee through online gateway of receiving application to apply candidate have to pay this, ठीक है। और ये नॉन रिफंडेबल है भाई, ठीक है। और कैसे अप्लाई करना है आप यहाँ पर क्लिक करके ये सब चेक कर सकते हो। बाकी मेरे हिसाब से तो मैंने आपको मेजर जानकारी पूरी की पूरी दे दी है। कोई भी दिक्कत, कोई भी डाउट हो तो आप मुझे बताइएगा, है ना। क्यों भरेंगे ये भी मैंने आपको बता दिया, कौन नहीं भर रहा है तो कोई दुविधा थी तो वो यही हो सकती थी, तो ये मैंने आपको बता दी। मजबूरी से बड़ा इंसान के जीवन में कोई काम नहीं है, है ना। और ये सबसे बड़ा दुख और ये सबसे बड़ा दर्द है। खैर हम यहाँ पर दुख दर्द के उसके लिए नहीं बैठे, पर हाँ हम वीडियो तो उसी के लिए बनाते हैं कि लोगों के काम आए, तो काम आया तो अच्छी बात है, बताइएगा ज़रूर मुझे, ठीक है। कोई डाउट हो तो पूछिएगा, बाकी जुड़े रहिए। इसका एडमिट कार्ड वगैरह कब आएगा तो ये मैं शॉर्ट्स वीडियो जो होते हैं ना हमारे यूट्यूब पे, मैं उसमें अप, अपलोड कर देता हूँ, उसमें अपडेट कर देता हूँ, तो आप वहाँ से उसे देख सकते हो, ठीक है। आपने जो सुना उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। बस यूं ही प्यार बनाए रखो अपना, बस आपसे जुड़ करके आपसे बात करके ही तो अच्छा लगता है, ठीक है। जय हिंद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगले वीडियो में।